वंदे मातरम, वंदे गौ मातरम, वंदे वृक्षम। मैं आज आपको दुनिया के सबसे शक्तिशाली प्राकृतिक रसायन के बारे में बताने वाला हूँ, जिसको बायो कैटेलिस्ट भी कहते हैं। ये आपके सामने है। बायो कैटेलिस्ट मतलब एंजाइम्स जो प्रोटीन से बनते हैं, और ऐसी चीज़ जो बायो कैटेलिस्ट का मतलब ही होता है कि जब कोई किसी के साथ होने से उसकी प्रक्रिया लाखों गुना तेज हो जाए, उसकी शक्ति लाखों गुना बन जाए। तो एंजाइम्स की महत्वता क्या है हमारे शरीर में, हमारे हर चीज़ में, कि जिस तरीके से हमारी पाचन क्रिया, जो हमारी पाचन क्रिया होती है वो एंजाइम्स के द्वारा होती है, जो हमारी कोशिकाओं में पाए जाते हैं। वैसे पेड़ पौधों की भी, हम भी सत्तर परसेंट, लगभग सत्तर प्रतिशत पानी से बने, हमारे पेड़ पौधे भी और हमारी मिट्टी भी, मतलब हमारी पृथ्वी भी सत्तर प्रतिशत पानी है। तो आप इसको बहुत अच्छे से समझ सकते हैं कि एक श्लोक के द्वारा कि शाश्वतम प्रकृति मानव सड़गतम, शाश्वतम प्रकृति मानव सड़गतम, सड़गतम खल्लु शाश्वतम, तत्व सर्वम धारकम सत्व पालन कारकम, वारी वयु व्योम वही जागतम, शाश्वतम प्रकृति मानव सड़गतम। देखिए, प्रकृति या प्रकृति खेती को समझना है तो ये श्लोक है कि प्र, प्रकृति और मानव का रिश्ता शाश्वत है। शाश्वत है मतलब अमर है, ये एक दूसरे के पर्यायवाची है, इसका संबंध अमर है। हम सब लोग किसके बने हैं? पंचतत्व के। हम लोग, हमारे पेड़ पौधे, हमारी मिट्टी। पंचतत्व मतलब भूमि, गगन, वायु, अग्नि, नीर। जब हम पांचों को छोड़ दे तो ये भगवान बन जाता है, मतलब प्रकृति के भगवान। हमारे पूर्वजों ने, हमारे वैज्ञानिकों ने, हमारे ऋषियों ने पुराने ज़माने में क्या शानदार चीज़ ढूंढे थे, पंचतत्व की, जिसको प्रकृति की पूरी भाषा समझ सकते हैं आप, ऊर्जा की पूरी शक्ति समझ सकते हैं। और इसके अलावा आज इसका पूरी दुनिया इसका लोहा मान रहा है। तो हम सब पंचतत्व के बने, हमारे सबके शरीर में सत्तर प्रतिशत पानी है, इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन हमारे दिमाग के लिए चाहिए, वातावरण के लिए भी चाहिए। तो ये एक दूसरे के पर्यायवाची है। तो ये जो बायोकैटलिस्ट है, प्राकृतिक रसायन है। देखिए, अगर हम हमको हमारे शरीर को या हमारी ज़मीन को अगर प्राकृतिक तरीके से संपूर्ण पोषण देना है या ताकतवर बनाना है, तो आप उसको पोषण देने के लिए कितना भी रसायन डाल लो, कुछ भी डाल लो, वो कभी होगी नहीं। क्योंकि जिस तरीके से आप एक पहलवान को यूरिया, डीएपी या एक स्टेरॉइड देते हैं, उसका शरीर की बॉडी तो बन जाती है दो साल, एक एक पहलवान को दस साल लगती है प्राकृतिक तरीके से, और एक दो साल में जरूर फूल जाता है, लेकिन उसकी लीवर किडनी अंदर से सुकड़ जाती है और वो पहलवान पैंतीस से चालीस साल में मर जाता है। बल्कि एक देसी पहलवान जो नेचुरल तरीके से कर रहा है वो अस्सी से सौ साल तक जीता है। तो हमको हमारे अगर मिट्टी को उपजाऊ बनाना है तो हमको गोबर गौमूत्र, जो हमारे कोई भी लिविंग थिंग के वेस्ट मटेरियल हो गए, या फूल, पत्ती या आपके फल से बनता है। देखिए, आज जो मैं आपको प्रक्रिया बताने वाला हूँ उसमें आप पत्ती के द्वारा, ये देखिए हमारा ये नीम रसायन रखा है, पत्ती के द्वारा मात्र तीस रुपए में पचास एकड़ का शानदार कीटनाशक बना सकते हैं, जो प्राकृतिक खेती में पत्ती आते समय इसका आप स्प्रे कर सकते हैं। इसके साथ अगर आप मुनगा या सहजन की पत्ती का बनाएंगे तो कीटनाशक के साथ साथ पोषण का काम करेगा। दूसरा हो गया हमारा फूल। फूल भी हम बना सकते हैं। ये देखिए, हम गुलाब का फूल से अगर ये बनाएंगे तो इसमें जब हमारी उसमें गुलाब या फूल आने वाले रहेंगे उसके पहले आप स्प्रे करेंगे तो बहुत गजब के फूल आएंगे। इसकी जगह आप गेंदे के फूल या दूसरे प्रकार के फूल लेंगे, जैसे गेंदे का लेंगे तो दो काम करेगा, ये कीटनाशक का भी काम करेगा और फूलों को बढ़ाने का भी काम करेगा। फिर तीसरा हमारा हो गया बेल का रसायन, जिसको हम बिल्व रसायन कहते हैं या जामुन रसायन या जंबो रसायन। ये दोनों का रसायन जब फल आने वाले रहते हैं इसके समय आप स्प्रे कीजिए, और उसको आप खाली ज़मीन में भी स्प्रे करेंगे तो आपकी ज़मीन में इतने ज़्यादा एंजाइम्स बढ़ जाएंगे कि आपकी ज़मीन की, अपनी धरती माता की पाचन क्रिया बहुत अच्छी हो जाएगी और हमारी ज़मीन भुरभुरी हो जाएगी। देखिए, इसको बनाने का बहुत अच्छा तरीका है, एक तीन दस का रेशो चलता है। आप एक किलो गुड़ या शहद लीजिए, तीन किलो आप फल लीजिए या फूल लीजिए या पत्ती लीजिए और दस लीटर आप पानी लीजिए। तो एक तीन दस के रेशो से जब हमने इसको बनाए तो एक बरनी में हमने बनाए, हमने एक बरनी में एक तीन के दस के रेशो से इसको मिलाए और इसको हम नब्बे दिन तक रखते किण्वन प्रक्रिया से, जिसको फर्मेंटाइज प्रोसेस भी कहते हैं, किण्वन प्रक्रिया कहते हैं, जिसमें इसमें हम ऑक्सीजन नहीं जाने देते। अगर इसमें ऑक्सीजन चले जाएगा तो ये सड़ जाएगा, और ये सड़ जाएगा तो ये एंजाइम्स नहीं बन पाएगा, ये बायो कैटेलिस्ट नहीं बन पाएगा। बायो कैटेलिस्ट मतलब जो हज़ार करोड़ गुना ताकतवर हो जाता है। इसमें हम क्या करते हैं, हर हफ्ते इसमें गैस बनती है, तो हम इसके ढक्कन को हल्का सा ऐसे खोलते हैं और टाइट कर देते हैं। इसमें इसकी जो गैस है वो निकल जाती है और हवा नहीं आती। कांच के उसमें आप बनाएंगे तो बहुत कम गैस बनेगी, आप प्लास्टिक को दूसरे बर्तन में बना सकते हैं। इसी तरीके से हमने फूल इसका सबका बना, और ये आपके मात्र तीस रुपये में पचास एकड़ का बन जाएगा। ये इतने ताकतवर एंजाइम से, मतलब तीस रुपये में पचास एकड़ का कीटनाशक, फूलवर्धक, फलवर्धक या टू इन वन, कुछ कुछ जो पोषण है, पोषण भी देगा, जमीन को भुरभुरी भी बनाएगा, कीड़ों को भी नहीं आने देगा, फूल की मात्रा बनाएगी, जितनी फूल की मात्रा बढ़ेगी उतनी आपकी फल या फलियों की मात्रा बढ़ेगी। तो ये दुनिया का सबसे शक्तिशाली प्राकृतिक रसायन है, बायोकैटलिस्ट है या एंजाइम्स है, जो हमारे शरीर के लिए भी, हमारे पेड़ पौधों के लिए भी अमृत है। और सोचिए कि हर किसान अपने आप में एक वैज्ञानिक था पहले, फिर से वैज्ञानिक बन जाएगा। सिर्फ फूल पत्ती और इसको हम किण्वन प्रक्रिया से करोड़ गुना ताकत बना के हम Tonic बनाते हैं। आज की डेट में हम लोग क्या करते हैं कि भी हमको मार्केट का लाना है तो हम मार्केट से जाते हैं, पाँच सौ पाँच सौ रुपये का लाते जो एक एकड़ में नहीं हो पाता, दो एकड़ में नहीं हो पाता, और ये तीस रुपये में आपका बन जाएगा नब्बे दिन में। इसको आपको हर हफ्ते बस गैस निकाल के ढक्कन ढीला करना है, हर हफ्ते नब्बे दिन तक ये प्रक्रिया करना है, नब्बे दिन के बाद से ये शक्तिशाली बन जाएगा। इसके अंदर गजब की खुशबू, गजब की ऊर्जा, और ये लगभग चार से पाँच साल ख़राब नहीं होगा। इसकी दूसरी आप क्वालिटी देखेंगे तो ये दुनिया का सबसे ताकतवर या सबसे अच्छा सैनिट हैंड सैनिटाइज़र हो जाएगा। इससे आप शैम्पू कर सकते हो। इसको आप पानी में, टंकी में अगर एक एक दो दो बूंद डाल दोगे तो आपका पानी से क्लोरीन और जितनी भी हार्मफुल चीज़ें हैं लगभग समाप्त हो जाएगी, इतना ताकतवर एंजाइम से, क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए भी फ़ायदेमंद है, हमारे बाहर शरीर के लिए भी, हमारे पेड़ पौधों के लिए भी, और हमारे ज़मीन धरती माता के लिए भी। तो बायोकैटलिस्ट बनाइए, दुनिया के सबसे शक्तिशाली रसायन जो हमारे शरीर के लिए, हमारी धरती माता के लिए, हमारे पेड़ पौधों के लिए, हमारे जानवर जीव जंतु के लिए, सबके लिए अमृत समान है। और ये हमारी भारतीय संस्कृति है, इसमें हमें गर्व होना चाहिए, जिसने हमारे शास्त्र कभी झूठ नहीं बोलते, जिसने इतनी अच्छी हमको संज्ञा दी और हमको इतने अच्छे से समझाया कि कैसे हम तीन किलो को तीन हज़ार लीटर तक की ताकत दे के बना सकते हैं। तो आइए छोटे छोटे प्रयासों से अपने देश को उन्नत बनाए, अपने भारत को उन्नत बनाए। जय हिंद दोस्तों।